अरसलाम अलेकुम आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुती मज़ेदार और हेल्दी डाल की रेसिपी शेयर कर रही हूँ तो ये काली उड़त और मसूर की डाल है इसे बनाना बहुत आसान है और बेहर टेस्टी बनती है ये डाल तो रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं पॉना कप यहाँ पर मैंने खाली उड़त की डाल लिया और पॉना कप ही मैंने यहाँ पर मसूर की डाल लिया है दोनों दाल हमें इस सेम कॉंटेटी में लेना है अब इसे अच्छी तरह से वाश कर लेंगे अच्छी तरह से वाश कर लिया है मैंने तीन चार पानी से इसे अब इसे कवर करके रख देंगे आदे घंटे के लिए अब भीकी वी डाल को कुकर में आड़ कर लेंगे इसमें एट कर लेंगे तीन मिडियम साइज की टमाटर और दो से तीन हरी मिर्चे नमक एट कर लेंगे टेस्ट के हिसाब से आदा छोटा चमच हल्दी पाउडर और एक चमच मिर्ची पाउडर एट करेंगे बिर्शी आप अपने टेस्ट के हिसाब से दाल लीजिए एक चमच अटरक लसन का पेस्ट एट करेंगे और जरूरत के हिसाब से पानी एट कर लेंगे दाल को गलाने के लिए mix करेंगे और cooker का lid बन करें इसे हम गला लेंगे अब दाल को हम गला लेंगे प्रेशर कूक कर लेंगे इसे तो यहां अच्छे से हमारी दाल जो है वो गल चुकी है अब चम्मच की मदद से इस तरह से देखी हम दाल को घोट लेंगे आप चाहे तो दाल घोटनी का यूज कर लिजिए पर हमें बहुत जादा मैश नहीं करना है दाल को तो मैं यहां पर चम्मच से ही मैश कर ले रही हूँ हलका सा देखिए इस तरह की दाल होना चाहिए कि हमें अखी दाल भी साबुत दाल भी इसमें नजर आना चाहिए लेकिन यह बहुत अच्छी तरह से गल चुकी है अब इसमें पानी एड़ कर लेंगे जादा पानी नहीं एड़ करेंगे यह दाल जो है यह गाड़ी ही बनती है और गाड़ी दाल बहुत टेस्टी लगती है यह तो मैंने बस एक छोटा गलास पानी इसमें एड़ किया है कंसिस्टेंसी इसकी आप देख सकते हो अब इसे हम पकने देंगे और इसमें ताजा धनिया एड़ कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे धनिया एड़ करने के बाद तो यहां हमारी दाल जो है वो अच्छे से पक चुकी है अब हम तड़के की तयारी कर लेंगे एक पैन में तीन बड़े चमच ओईल गरम करेंगे ओईल का यूस थोड़ा जादा करेंगे दाल के लिए और एक बड़ा चमच यहां पर मैंने लसन को क्रश करके एड़ किया है तो क्रश किया हुआ लसन एड़ करने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है डबल हो जाता है लसन का फ्लेवर लसन को थोड़ा सा फ्राय कर लेंगे तो यहां थोड़ा सा लसन का कलर चेंज हो गया है अब इसमें एड़ कर लेंगे एक छोटा चमच जीरा जीरे के चटक जाने पर फिर एड़ कर लेंगे आधी प्याज लंबाई में कट करी वी और प्याज को भी हलका सा फ्राइ कर लेंगे प्याज और लसन का बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस तड़के में तो जरूर एड़ कीजिएगा तो प्याज का कलर भी देखिए यहाँ पर चेंज होने लगा है इसी पॉइंट पर एड़ कर लेंगे दस से बारा कड़ी पत्ते और चार बाद सुखी लाल मिर्ची एड़ कर लेंगे और इने भी बस कुछ सेकेंड्स के लिए फ्राइ कर लेंगे जब तक हमारा प्याज का जो कलर है गोल्डन ब्राउन भी हो जाएगा इस तड़के में कौटर टीस्पून हिंग भी एड़ कर लीजिए जिससे के डाइजेशन बहुत अच्छा रहेगा अब सारा तड़का हम दाल में एड़ कर लेंगे और गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे बहुती टेस्टी बहुती मज़ेदार ये डाल बनकर तयार होती है तो रेसिपी को जरूर एक बार ट्राइ कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताईएगा क्या आपको कैसी लगी डाल की रेसिपी रेसिपी पसंद आईए तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए फिर मिलेंगे इंशाल लाइक नहीं रेसिपी के साथ टेक कैर अलाहाफिज थैंक्स फॉर वाचिंग